कार्यक्रम में श्रोताओं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज इस कार्यक्रम में हमारी मेहमान है डॉक्टर तृप्ति चौधरी। डॉक्टर तृप्ति चौधरी शहर की जानी मानी नेत्र रोग विशेषज्ञ हैं और आज आपसे बातचीत का विषय रहेगा रेटिना के विकार, कारण और उपचार। डॉक्टर तृप्ति, बहुत बहुत स्वागत है आपका आज के इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद भारती जी।
डॉक्टर तृप्ति चौधरी, हम सब जानते हैं कि आँखें अनमोल हैं और ईश्वर का दिया हुआ सबसे महत्वपूर्ण उपहार है आँखें। आमतौर पर हम जानते हैं कि रेटिना, जिसे आँख का पर्दा कहा जाता है, बहुत महत्वपूर्ण है। हमारे श्रोता जानना चाहेंगे कि ये आँख में किस तरह की भूमिका निभाता है रेटिना।
मैं आपको एक बहुत ही सिंपल करके बताती हूँ कि जिस तरह से हमारा एक कैमरा होता है, उसके आगे का लेंस होता है, वो आगे का जो हिस्सा होता है उसको हम कॉर्निया कहते हैं, और जो अंदर की रील होती है उसका प्रतिकार ऑलमोस्ट हमारे रेटिना के जैसा होता है। तो रेटिना बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है जिससे हम देख सकते हैं। अगर रेटिना में कोई भी थोड़ी सी भी प्रॉब्लम हो जाती है या समस्या आ जाती है तो हमारे जो लाइट के जो इम्पल्सेस आते हैं वो जा नहीं पाते हैं और उसकी वजह से फिर देखने में बहुत तरह की प्रॉब्लम्स हो सकती हैं।
जैसे आपने कहा कि इसमें यदि कोई प्रॉब्लम्स आ जाती हैं तो क्या ये प्रॉब्लम्स जन्मजात भी हो सकती हैं?
बहुत तरह की दिक्कतें होती हैं। कुछ दिक्कतें ऐसी होती हैं जो जन्मजात होती हैं, कुछ रेटिना की समस्याएँ ऐसी होती हैं जो ओवर दी एज, अगर आपको शुगर है, ब्लड प्रेशर है या कोई और समस्या हो रही है, उसकी वजह से भी आपको हो सकती है। तो इसके लिए प्रॉपरली एक तरह से जांच करना बहुत ज़रूरी है।
कई बार ऐसे लोग हमें नज़र आते हैं जो रात में जिनको देखने में दिक्कत होती है, जिसे हम नाइट ब्लाइंडनेस कहते हैं और सामान्य तौर पर रतौंधी कहा जाता है। ये क्या है?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। ये एक अनुवांशिक बीमारी होती है आमतौर पर और इसमें धीरे-धीरे रोशनी कम होती रहती है। पेशेंट कॉमनली ये बताता है कि हमें रात को देखने में दिक्कत होती है। आमतौर पे ये कम उम्र से नहीं शुरू होती है। कुछ में अगर इनका जेनेटिक मेकअप ऐसा रहता है तो कुछ में ज़्यादा एडवांस्ड होती है, कुछ में कम रहती है, पर इसमें धीरे-धीरे रोशनी चली जाती है। तो आमतौर पे 40 इयर्स के बाद बिल्कुल भी दिखना बंद हो जाता है। तो इसका अभी उपचार एट प्रेजेंट तो अवेलेबल नहीं है, पर इसमें फैमिली मेंबर्स की जांच करना बहुत ज़रूरी है।
आमतौर पर मधुमेह रोग की बात होती है कि ये बहुत तेज़ी से हमारे देश में फैल रहा है और हम इसकी कैपिटल बन गए हैं। डायबिटीज़ का जो सर्वाधिक असर हम देखते हैं वो आँखों पर या किडनीज पर नज़र आता है।
आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं। शुगर जो है हमारे शरीर के 3-4 अंगों पर ज़्यादा असर करती है, क्योंकि रेटिना में ऐसा है कि हम पुतली फैला के हम पर्दे को देख सकते हैं, तो हम वो डायरेक्टली हम देख के बता सकते हैं कि क्या असर है।
दूसरा, किडनीज पे जो असर आता है उससे किडनी की प्रॉब्लम हो सकती है, या नसों में जो दिक्कत आती है तो आमतौर पे हाथों में झंझनाहट इस तरह की समस्या हो जाती है। तो इसमें ज़्यादा ज़रूरी ये है कि आप अपने से अपना इलाज ना करें, प्रॉपरली शुगर को कंट्रोल करें। एक प्रॉपर ट्रीटमेंट प्लान जो होता है, एक डॉक्टर के पास जाके शुगर की कंट्रोल करें। हर तीन से छः महीने पे अपने रेटिना को पुतली फैला के चेक करवाएँ। अगर ऐसा है कि उसमें सूजन आ रही है, कोई दिक्कतें हो रही हैं, देखने में ऐसा लग रहा है काले धब्बे से आ रहे हैं, देखने में परेशानी हो रही है, चेकअप कराने के बाद आमतौर पे लोग ओसीटी एक स्कैन करते हैं रेटिना का, उसमें सूजन अगर आती है तो आगे चल के उसका इलाज भी किया जा सकता है। शुगर कंट्रोल तो बहुत ज़रूरी है ही, बहुत महत्वपूर्ण है, पर लेज़र कर कर, इंजेक्शन्स लगाकर और एक्सट्रीम केसेस में सर्जरी करके भी रेटिना की विजन को रिस्टोर किया जा सकता
तो ये आप बता रही हैं डायबिटिक रेटिनोपैथी के बारे में।
जी जी जी, ये डायबिटिक रेटिनोपैथी है।
तो हाँ, तो ये कितने प्रतिशत लोगों को हो जाती है आमतौर पर, यदि कोई डायबिटिक है तो?
डायबिटिक रेटिनोपैथी होना एक तरह से ऐसा रहता है, ये ड्यूरेशन ऑफ डायबिटीज़ पे डिपेंड करता है कि कितने समय से आपको डायबिटीज़ है। आमतौर पर कम ड्यूरेशन का या कम समय से यदि डायबिटीज़ है तो पर्दे पे उतना असर नहीं होता है। पर यदि हाँ, अगर आपका ऐसा है कि 20 से या 30 साल से आपको शुगर है तो 70 प्रतिशत अस्सी प्रतिशत लोगों में डायबिटिक रेटिनोपैथी होने की संभावना रहती है। दूसरा है, बहुत सारी चीज़ें इस पे एसोसिएटेड हैं, जैसे कि शुगर का कंट्रोल। यदि आपका कंट्रोल अच्छा है तो हो सकता है आपको 10 साल से डायबिटीज़ है पर रेटिना पर इसका असर नहीं आ रहा है। तीसरी बात, शुगर का फ्लक्चुएशन, अगर शुगर बढ़ रही है घट रही है वो ज़्यादा हानिकारक है। और अगर साथ में मधुमेह के साथ साथ आपको ब्लड प्रेशर की भी समस्या है तो ये एक तरह से एडिटिव रोल प्ले करता है, जोड़ता है बीमारी को। प्रेगनेंसी में कई बार डायबिटीज़ हो जाता है, उसकी वजह से भी रेटिना पे असर आता है। तो ये सारी चीज़ें काफ़ी महत्वपूर्ण हैं।
जी, आपने ब्लड प्रेशर की बात भी कही, तो ब्लड प्रेशर कई बीमारियों के साथ भी आता है और जैसे आपने कहा डायबिटीज़ के साथ, तो इसको नियंत्रण में रखना बहुत ज़रूरी है।
बहुत बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ब्लड प्रेशर ना तो हमारी आँखों के लिए अच्छा है और ना ही ये हमारे शरीर के लिए भी अच्छा है। एकाएक ब्लड प्रेशर का शूट करने से कई बार ऐसा होता है कि हमारे ब्रेन में ब्लीडिंग हो सकती है, हमारे को पैरालिसिस हो सकता है, स्ट्रोक हो सकता है, इस तरह की दिक्कतें आती हैं। आँखों के अंदर अगर अचानक से कोई नस फट गई है तो उसकी वजह से ब्लड आ सकता है आँखों में, जिससे दिखाई नहीं देगा, जिससे एकाएक ख़त्म हो जाती है रोशनी, जैसे पर्दे में सूजन आ जाना। तो ये सारी बीमारियाँ ट्रीटेबल हैं, इन सब का इलाज है। तो अगर आपको कुछ ऐसी दिक्कतें आ रही हैं तो बेहतर है कि एक नेत्र रोग विशेषज्ञ को पुतली फैला के प्रॉपर तरीके से चेकअप करवाएं आप।
जी।
आपने कहा कि कॉन्जेनाइटल भी हो सकता है, जन्मजात भी हो सकता है। क्या प्रीमेच्योर बच्चों में जो समय से पूर्व पैदा हो जाते हैं, उनमें भी आँखों की दिक्कतें हो सकती हैं?
बिल्कुल, आपने बहुत ही अच्छा सवाल किया है और ये एक तरह से बहुत ज़रूरी है कि इसको लेके जागरूकता फैलाई जाए। तो आम तौर से एक जो बच्चा होता है उसका हेल्दी रेटिना जो होता है 40 हफ्तों में बन जाता है, ठीक है? तो यदि अगर बच्चा पहले पैदा हो जाता है तो ऐसा होता है कि उसका रेटिना पूरी तरह से मैच्योर नहीं हो पाता है। उस दौरान अगर बच्चा बहुत सिक हो गया है, बीमार हो गया है और उसे एनआईसीयू में वेंटिलेटर पे रखा हुआ है या आर्टिफिशियल ऑक्सीजन दिया गया है, तो इसमें भी रेटिना के विकार होने की बहुत ज़्यादा संभावना रहती है। आमतौर पे बच्चे जो 34 वीक से कम होते हैं और जिनका बर्थ वेट दो किलो से कम, डेढ़ किलो से कम है, जिनको ऑक्सीजन की सप्लाई लगी हुई है, इन तरह के बच्चों को स्क्रीन करना बहुत ही ज़रूरी है। तो इसमें अर्ली ट्रीटमेंट, अर्ली स्क्रीनिंग का बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि एक आदमी जो 50 साल में आँखों की रोशनी खो रहा है और एक बच्चा जो तीन महीने, एक महीने पे रोशनी खो रहा है, तो पूरी ज़िंदगी वो बिना देखे हुए बिताएगा। तो इसके लिए स्क्रीनिंग करना बहुत ज़रूरी है और बहुत अच्छा रहता है अगर टाइमली इसका इलाज भी हो जाए।
डॉक्टर तृप्ति, हमारे श्रोताओं को बताएँ कि आमतौर पर डायबिटिक रेटिनोपैथी के जो मरीज़ हैं और आँखों में दिक्कत आती है तो उनको आँखों में इंजेक्शन लगाए जाते हैं। ये इंजेक्शन क्या है, इनका क्या लाभ है, क्या इसकी सफलता की दर?
आमतौर से जो इंजेक्शन्स लगाते हैं आँखों के अंदर, वो बेसिकली एक फैक्टर होता है जिसको वैस्कुलर एंडोथेलियल ग्रोथ फैक्टर होता है, वो बताते हैं। उसकी मात्रा जब ब्लड में या आँखों के रेटिना में बढ़ जाती है तो नए खून के गुच्छे बनने लगते हैं। वो गुच्छे ज़्यादा प्रेशर करने से या किसी चीज़ से फट जाते हैं। तो ये जो इंजेक्शन्स होते हैं वो एंटी होते हैं, ये मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ होते हैं बेसिकली। तो ये उन कणों के अगेंस्ट होते हैं। तो ये जो कण है एंटी वीईजीएफ इंजेक्शंस, ये जो कण है जिनकी वजह से ब्लीडिंग हो रही है या समस्या हो रही है, उनको काउंटर एक्ट करते हैं बेसिकली। तो इसकी वजह से सूजन, इन सब चीज़ों में आराम आता है और पेशेंट की विजन बहुत इम्प्रूव हो जाती है। तो अभी मार्केट में बहुत तरह के इंजेक्शन्स अवेलेबल हैं। कुछ ऐसे इंजेक्शन्स हैं जो चार से छः महीने तक असर करते हैं, कुछ ऐसे हैं जिनको मंथली लगाना होता है। तो इसमें आपको दिखा के ही पता चल पाएगा। एक बारी अगर आपने चेकअप कराया है तो उसके हिसाब से ही हम बता पाते हैं या नेत्र विशेषज्ञ आपको बता पाएँगे कि कौन सा इंजेक्शन आपके लिए बेस्ट रहेगा।
ग्लूकोमा की बात होती है जिसे हम काला मोतिया कहते हैं, क्या इससे भी रेटिना पर प्रभाव पड़ सकता है?
हाँ जी, काला मोतिया एक ऐसी बीमारी है जिसको हम बोलते हैं चोर, आँखों की रोशनी का चोर, रेटिना थीफ। तो बेसिकली इसमें क्या होता है कि आँखों का प्रेशर बढ़ जाता है, उसकी वजह से जो हमारी नस है, जो हमारे देखने में बहुत ज़्यादा की रोल बनाती है, उससे हमें दिखाई देना बंद हो जाता है। तो ग्लोकोमा का उपचार भी है और इसमें प्रॉपरली अगर आपने दवाइयाँ डाली हैं, अर्ली स्टेजेस में ड्रॉप्स डालनी होती हैं, अगर एडवांस्ड है, तीन से ज़्यादा ड्रॉप से असर नहीं आ रहा है, प्रेशर लगातार बढ़ा हुआ है, तो इसमें आपको ऑपरेशन करवाना पड़ सकता है।
अब बात करते हैं जो एज रिलेटेड पर्दे में डिजनरेशन होता है, क्षरण हो जाता है उसमें, तो ये क्या है?
हाँ जी। ये देखिए कैसा है, जैसे हमारी लाइफ एक्सपेक्टेंसी अब बढ़ गई है, अब लोग ज़्यादा लंबी उम्र तक जीने लग गए हैं, तो ये एक तरह से डीजेनरेटिव डिजीज़ है। इसमें पर्दे में कुछ बदलाव आते हैं, कई बार ये बदलाव साथ में झिल्ली बनने लगती है पर्दे पे, उसमें कुछ पानी या सूजन सी जमा होने लगती है, तो उसकी वजह से सूजन आती है। और इसमें क्या होता है कि टेढ़ा मेढ़ा दिखता है पेशेंट को आमतौर पे, उसको क्लैरिटी नहीं रहती है देखने में। तो इसमें अगर जांच हो जाती है और अगर सूजन रहती है तो इसका भी इलाज संभव है इंजेक्शन्स के द्वारा।
डॉक्टर तृप्ति, हमारे श्रोताओं को बताएँ कि प्रिवेंटेबल ब्लाइंडनेस क्या है?
जी हाँ, अगर आप अपनी आँखों का प्रॉपर उपचार कर रहे हैं, दिखा रहे हैं टाइम पे, कुछ ऐसी हैं जैसे कुछ बच्चे हैं जिनका माइनस में नंबर रहता है, उनकी रेटिना को चेक कराना बहुत ज़रूरी है कि कई बार रेटिना में छेद होते हैं, वो हल्की चोट से या एज के साथ पर्दे के फटने का असर आने लगता है, तो इसकी वजह से फिर रोशनी ख़त्म हो जाती है। तो ये सारा है। अगर आपको कुछ भी अगर हल्की सी दिक्कत लगती है आँखों में स्पेशली, क्योंकि ये एक अभिन्न अंग है हमारा, इसके बिना तो कोई गुजारा ही नहीं, तो हमें ऐसे रखना चाहिए कि अगर हमें दिक्कत है तो हम अपने तरीके से अपना इलाज ना करते रहें और जल्दी से ही हेल्प ले लें।
अंत में हमारे श्रोताओं से क्या कहना चाहेंगी? जैसे आपने कहा कि ये बहुत ही नाजुक अंग है, इसकी देखभाल बेहतर तरीके से की जा सकती है, तो किन बातों का ख़ास तौर से हम लोग ध्यान रखें?
जिन पेशेंट्स को या जिन लोगों को समस्या है शुगर की, ब्लड प्रेशर की, तो उसको कंट्रोल रखना चाहिए, उसको डॉक्टर के द्वारा बताई हुई दवाइयाँ, परहेज़ वो सब करके रखना चाहिए, बार बार टाइमली दिखाना चाहिए। अब ऐसा होता है कि कई बार लोग एक इंजेक्शन लगवाते हैं, आधा लेज़र करवाते हैं और हताश हो जाते हैं कि चलो अब नहीं करा सकते हैं। तो हमारे जो फील्ड है इसमें परिवार का भी बहुत ज़्यादा रोल होता है कि अगर आपके मरीज़ को समझ नहीं आ रहा है लेकिन उसके साथ वालों को अगर समझ आ रहा है तो वो उसको काउंसिल करें, हौसला दें, साथ में जाएं, क्योंकि ज़्यादातर जो बूढ़े पेशेंट्स होते हैं वो डिपेंडेंट होते हैं कि कोई हमें लेके जाएगा तभी हम ट्रीटमेंट करा पाएंगे। तो अब वो ज़माना नहीं रहा कि बिना देखे भी चल जाएगा। तो अगर आपकी आंखें हैं, एक अनमोल तोहफा है, आपको देखना है, एक ही शरीर है, इसे ही चलाना है, तो उसके लिए आपको भी थोड़ा सा जागरूक रहना पड़ेगा।
तो डॉक्टर तृप्ति चौधरी, बहुत ही महत्वपूर्ण बातें आज इस कार्यक्रम में आपने हमारे श्रोताओं के साथ साझा की। निश्चित तौर पर आपकी दी गई जो जानकारी है उसका लाभ हमारे श्रोता उठाएंगे और अपनी नाजुक आंखों का बहुत ख्याल रखेंगे। और जैसे आपने कहा कि डायबिटीज़ और ब्लड प्रेशर, इनको नियंत्रण में रखना बहुत आवश्यक है। आपका आकाशवाणी स्टूडियोज़ आने पर बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।